नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू पहुंची उलिहातू, भगवान बिरसा मुंडा के वंशजों से की मुलाकात। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू आज जनजातीय गौरव दिवस व Jharkhand स्थापना दिवस के मौके पर Jharkhand दौरे पर हैं। द्रौपदी मुर्मू खूंटी जिला स्थित भगवान बिरसा मुंडा के गांव उलिहातू पहुंची। भगवान बिरसा मुंडा की जयंती के अवसर पर उनके जन्म स्थली उलिहातू खूंटी में भगवान बिरसा मुंडा की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर श्रद्धांजलि अर्पित की। इस अवसर पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने धरती आबा भगवान बिरसा मुंडा के वंशजों से मुलाकात भी की। बता दें, इस अवसर पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के साथ राज्यपाल रमेश बैस, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, जनजातीय मामलों के केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा, केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी और राज्य की महिला बाल विकास एवं समाज कल्याण मंत्री जोबा मांझी ने भी उलिहातू में भगवान बिरसा मुंडा की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर श्रद्धांजलि अर्पित की। Jharkhand के बाईसवें स्थापना दिवस समारोह में नहीं पहुंचे राज्यपाल। Jharkhand में जारी सियासी घमासान का असर राज्य के बाईसवें स्थापना दिवस समारोह में दिखा। राज्यपाल रमेश बैस को इस समारोह में बतौर मुख्य अतिथि शामिल होना था, लेकिन वे नहीं पहुंचे। बता दें, Jharkhand गठन के 22 साल के इतिहास में पहली बार जब किसी राज्यपाल ने राजकीय समारोह से दूरी बनाई है। उनकी जगह झामुमो सुप्रीमो और राज्यसभा सांसद शिबू सोरेन को मुख्य अतिथि बनाया गया। हालांकि मोराबादी मैदान में आयोजित स्थापना दिवस समारोह राज्यपाल के शिरकत करने को लेकर पहले से ही संशय था। कहा जा रहा है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से जुड़े खनन पट्टा लीज को लेकर ऑफिस ऑफ प्रॉफिट मामले में चुनाव आयोग की चिट्ठी और मनी लॉन्ड्रिंग तथा अवैध खनन केस में ईडी का समन दो प्रमुख कारण है, जिसकी वजह से राज्यपाल ने मंच से दूरी बनाई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दी Jharkhand स्थापना दिवस की बधाई। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Jharkhand के लोगों को स्थापना दिवस की बधाई दी है। उन्होंने कहा है कि वो कामना करते हैं कि Jharkhand के लोग नित नई ऊंचाई को हासिल करें। बता दें, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Jharkhand स्थापना दिवस की लोगों को बधाई दी। उन्होंने ट्वीट करते हुए कहा है कि समस्त Jharkhand वासियों को राज्य के स्थापना दिवस की बहुत बहुत बधाई। मेरी कामना है कि प्राकृतिक संसाधन और जनजातीय कला संस्कृति समृद्ध यह प्रदेश प्रगति की ऊंचाइयों को प्राप्त करे। उन्होंने भगवान बिरसा मुंडा को नमन किया है। राष्ट्रपति, राज्यपाल और मुख्यमंत्री ने दी बिरसा मुंडा को श्रद्धांजलि। भगवान बिरसा मुंडा को श्रद्धांजलि देने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू आज सुबह Jharkhand पहुंची थी। इसके बाद वो भगवान बिरसा मुंडा के जन्मस्थल उलिहातू के लिए निकल गई। इससे पहले मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और राज्यपाल रमेश बैस ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को फूलों का गुलदस्ता देकर उनका स्वागत किया। आपको बता दें कि राष्ट्रपति श्री मुर्मू को वहां गार्ड ऑफ ऑनर भी दिया गया। उसके बाद वो उलिहातू गांव के लिए उड़ान भरी। वहां पहुंचकर उन्होंने भगवान बिरसा मुंडा के प्रतिमा पर माल्यार्पण कर श्रद्धांजलि दी। उनके साथ केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा, सीएम हेमंत सोरेन और राज्यपाल रमेश बैस भी मौजूद थे। इस अवसर पर राष्ट्रपति ने धरती आबा भगवान बिरसा मुंडा के वंशजों से मुलाकात भी की।
Jharkhand में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू का हुआ स्वागत। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने आज बिरसा मुंडा के गांव उलिहातू में उन्हें श्रद्धा सुमन अर्पित किए। वायुसेना के विमान से राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू राजधानी Ranchi स्थित बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर पहुंची। यहां राज्यपाल रमेश बैस और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने पुष्प गुच्छे और शॉल देकर महामहिम की अगवानी की। एयरपोर्ट पर ही राष्ट्रपति को गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया। यहां से वह वायुसेना के हेलीकॉप्टर से खूंटी जिला के उलिहातू रवाना हो गई। उलिहातू में भगवान बिरसा को श्रद्धांजलि देने के बाद उनके वंशजों से मुलाकात की और उनका हाल चाल जाना। राष्ट्रपति की यात्रा के मद्देनजर खूंटी में सुरक्षा के चाक चौबंद इंतजाम किए गए थे। cm Hemant के आग्रह को ईडी ने ठुकराया, सत्रह को होगी पूछताछ। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के आग्रह को प्रवर्तन निदेशालय ने ठुकरा दिया है। ईडी ने हेमंत सोरेन को सत्रह नवंबर को ही पूछताछ के लिए उपस्थित होने को कहा है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने ईडी से आग्रह किया था कि 16 नवंबर को उनसे पूछताछ की जाए, लेकिन प्रवर्तन निदेशालय ने उनके इस आग्रह को अस्वीकार कर दिया और 17 नवंबर को हाजिर होने को कहा। आपको बता दें कि अवैध खनन से जुड़े मामले से ईडी इनसे पूछताछ करेगी। प्रवर्तन निदेशालय ने अवैध खनन मामले में पूछताछ के लिए Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को दोबारा समन भेजा था। ईडी ने 16 नवंबर 2022 को Ranchi के ईडी ऑफिस में उन्हें पेश होने को कहा था। cm Hemant ने मोराबादी में की सौगातों की बारिश। Jharkhand स्थापना दिवस पर सीएम हेमंत सोरेन ने Ranchi के मोराबादी मैदान से मंगलवार को सौगातों की बारिश की। उन्होंने मुख्यमंत्री शिक्षा प्रोत्साहन योजना, मुख्यमंत्री सारथी योजना, गुरुजी क्रेडिट कार्ड योजना एवं Jharkhand एकलव्य प्रशिक्षण योजना का शुभारंभ किया। इस क्रम में 609 सहायक अभियंताओं और 309 नर्सों समेत अन्य को नियुक्ति पत्र सौंपा। विद्यार्थियों को अच्छी शिक्षा व युवाओं को रोजगार को लेकर शुरू की गई एक खास योजनाएं बड़ा बदलाव लाएगी। cm Hemant सोरेन ने मुख्यमंत्री शिक्षा प्रोत्साहन योजना का शुभारंभ किया। वहीं हायर एजुकेशन की पढ़ाई करने के इच्छुक दसवीं के छात्र छात्राओं को फ्री कोचिंग दी जाएगी। ऐसे छात्रों को प्रतिष्ठित कोचिंग संस्थानों में पढ़ने का मौका भी दिया जाएगा। योजना के तहत प्रवेश परीक्षा की तैयारी के लिए पूरा फीस सरकार वहन करेगी। वहीं सरकार बच्चों को हर महीने पच्चीस सौ रुपये भी देगी। ये रुपए उनके खाते में ट्रांसफर किए जाएंगे। Jharkhand स्थापना दिवस पर Ranchi में भव्य सजावट। Jharkhand स्थापना दिवस के मौके पर राजधानी Ranchi के मोराबादी मैदान को दुल्हन की तरह सजाया गया है। समारोह स्थल पर दर्शकों की भीड़ लगी हुई है, जबकि मैदान के बाहर राज्य सरकार द्वारा चलाई जा रही योजनाएं के पोस्टर भी लगे हुए हैं, जहां लाभुकों को उन योजनाओं के बारे में जानकारी दी जा रही है। प्रवेश द्वार की सुंदरता देखते ही बन रही है। आपको बता दें कि कार्यक्रम की अध्यक्षता सीएम हेमंत सोरेन कर रहे हैं।
Jharkhand में लैंड रिकॉर्ड्स अपडेट नहीं होने से कर्ज मिलना मुश्किल। Jharkhand में भू राजस्व अभिलेख समय के साथ अपडेट नहीं किए जा रहे हैं। इससे बैंकों को सरकारी योजनाओं को लागू करने और ऋण देने में परेशानी हो रही है। जमीन खरीद बिक्री के बाद वास्तविक मालिक की पहचान स्थापित करते समय वित्तीय अधिकारियों को भयभीत होकर काम करना पड़ रहा है। इसका असर भूमि की खरीद बिक्री पर भी पड़ रहा है। साथ ही सरकार को पंजीयन से होने वाली आय का भी नुकसान हो रहा है। बता दें, आरबीआई द्वारा दी गई जानकारी के मुताबिक अधिकांश मामले में करेंट टाइटल होल्डर का नाम अब भी वेबसाइट पर स्पष्ट नहीं है। उसका कहना है कि सरकार बैंकिंग सिस्टम में ऐसी व्यवस्था करे जहां भौतिक सत्यापन और रेवेन्यू ऑफिस जाने की बाध्यता नहीं हो। cm Hemant के प्रयास से लोग राशन कार्ड फेंक देंगे। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि हम 10 साल में ऐसी ग्रामीण अर्थव्यवस्था बनाएंगे कि गांव का हर व्यक्ति अपना राशन कार्ड फाड़कर फेंक देगा। उन्होंने कहा है कि महंगाई बढ़ी हुई है, इस पर हमारी नज़र है। कोरोना जैसी चुनौती को हमने पार किया है। सुखाड़ राहत के लिए ढाई सौ प्रखंडों को चिन्हित किया है। स्थापना दिवस समारोह समाप्त होने के बाद फिर से शिविर लगाएंगे और किसानों को चिन्हित करके उन्हें अग्रिम राशि उपलब्ध कराएंगे। वहीं हेमंत सोरेन ने कहा है कि 20 सालों तक Jharkhand के किसानों के खेतों तक पानी नहीं पहुंच पाया। हमने बड़े पैमाने पर योजना बनाई है, काम भी शुरू कर दिया है। अगले पाँच साल में इस राज्य की हर खेत में पानी पहुंचा देगी सरकार। शिक्षकों की प्रोन्नति में गड़बड़ कर रहे अफसर। प्राथमिक शिक्षकों की प्रोन्नति में जिलों में भारी गड़बड़ी हो रही है। कहीं वरीयता को दरकिनार कर कनीय शिक्षकों को प्रोन्नति दी जा रही है तो कहीं पद नहीं रहते हुए भी शिक्षकों को प्रोन्नति दे दी जा रही है। इससे कोर्ट में याचिकाओं की संख्या बढ़ती ही जा रही है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव के रवि कुमार ने कोर्ट में दाखिल याचिकाओं की समीक्षा में यह गड़बड़ी पकड़ी है। विभिन्न याचिकाओं की समीक्षा के क्रम में यह बात सामने आई है कि कुछ जिलों में बिना पद की उपलब्धता के शिक्षकों को प्रोन्नति दी गई, वहीं कहीं कनीय को प्रोन्नति देकर वरीय को प्रोन्नति नहीं दी गई है। कुछ जिलों में स्वीकृत बल से अधिक शिक्षकों को प्रोन्नति दे दी गई है। 22 साल में 541 पुलिसकर्मी सहित मारे गए अठारह सौ सतासी सिविलियन। Jharkhand को अपने गठन के साथ विरासत में नक्सलवाद भी मिला है। जिस समय राज्य बना था यानी साल 2000 में इसके आठ जिले नक्सल प्रभावित थे, लेकिन जल्द ही ये आंकड़ा दोगुने से भी अधिक हो गया है। नतीजा, राज्य में नक्सल वारदातें बढ़ी और इसका सीधा नुकसान Jharkhand पुलिस को उठाना पड़ा। बता दें, Jharkhand राज्य स्थापना के 22 साल में 541 से अधिक जवानों और अधिकारियों ने अपने प्राणों की आहुति दी है। वहीं नक्सलवाद का नुकसान सबसे बड़ी कीमत Jharkhand के आम नागरिकों को भी चुकानी पड़ी है। 22 साल में अठारह सौ सतासी आम नागरिक नक्सल हिंसा में अपनी जान गंवा चुके हैं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.